Good morning students, this is a video lecture of class plus one physics और हमारा चैप्टर चल रहा था जी हाँ एरर्स एंड मेजरमेंट। तो आज हम आगे पढ़ेंगे एरर्स एंड मेजरमेंट का और ये लास्ट होगा वीडियो क्योंकि इस चैप्टर का और पूरा चैप्टर हमारा कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर है? एरर्स एंड मेजरमेंट के आज जो कि टॉपिक्स हैं दो चार वो आज ख़त्म हो जाएंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे हमारा चल रहा था प्रोपगेशन ऑफ एरर, ठीक है। हमने सम एंड डिफरेंस का पढ़ लिया था, propagation of error in sum and propagation of error in difference. आज आपको पढ़ाऊंगा, आपने सिर्फ सिंपल याद रखना है propagation of error in product, मतलब अगर मल्टीप्लाई हो रहा हो, और propagation of error in, uh, ratio, यानी कि जैसे पी बाई क्यू की फॉर्म हो। अगर ये दोनों फॉर्म हो, चाहे प्रोडक्ट हो चाहे पी बाई क्यू की फॉर्म हो, तो आपका ये फार्मूला डायरेक्ट लगेगा। जैसे सपोज कर लो हमारे पास एक टर्म है x, x equal to A into B है, तो हमने इसके ऊपर लगाना है। अब क्या लगाना है हमने, हमने इसका एरर निकालना है डेल्टा एक्स। तो डेल्टा एक्स कैसे निकलेगा, डेल्टा एक्स जितना एरर होगा डेल्टा एक्स में डिवाइड बाय इस x quantity is equal to, अगर इसके आगे एन है मतलब number of n into A है या इसकी पावर में एन है, तो वो क्या हो जाएगा, एन आगे आ जाएगा, इस डेल्टा ए के error divide by A plus minus को भी हो, ठीक है, एम, इसकी अगर पावर एम है, अगर x equal to A into B है, इसकी पावर भी एन है, इसकी पावर भी एन है, इसकी पावर एम है, तो एन आगे आ जाएगा, डेल्टा ए डिवाइड बाय इसका जो ओरिजिनल नंबर, ऐसे plus delta B by divide by इसका ओरिजिनल नंबर इंटू एम जो इसकी पावर है। बस कुछ नहीं है, पावर्स आगे आ जाएंगी और जो नंबर है ऐसे रेशो में ऐड हो जाएंगे दोनों केसेस में, चाहे वो प्रोडक्ट हो चाहे वो कोशेंट हो, दोनों केसेस में आपके ऐसे हो जाएंगे, ठीक है। आपको न्यूमेरिकल के थ्रू समझ आ जाएगा, आपको न्यूमेरिकल समझाता हूँ क्योंकि न्यूमेरिकल के थ्रू ये ईजी समझ आता है। <clears throat> जैसे <clears throat> जैसे लेंथ एंड ब्रेथ दी हुई है किसी भी रेक्टेंगुलर लैमिना की, ये लेंथ दी हुई है और ये उसकी ब्रेथ दी हुई है। एरिया फाइंड करना है, पहले तो बताओ एरिया होता क्या है, एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, ये होता है सिंपल, सिंपल होता है। तो लेंथ और जैसे ये 2.3 और इसकी 1.6, ये जो प्लस माइनस दिया हुआ ये एरर है इसमें, मतलब प्लस थोड़ी सी आगे भी हो सकती है 0.1 और plus zero plus minus minus zero point one थोड़ी सी कम भी हो सकती है, एरर होता है ना प्लस माइनस में लिखते हैं, बताया था पहले पिछली क्लासेस में। ओके, तो ए क्या होता है, एरिया, लेंथ इंटू ब्रेथ। आप इसमें कौन सा रूल लगेगा, अब इसमें प्लस माइनस तो लगा नहीं सकते एरर वाला, तो इसमें कौन सा लगेगा, इसमें लगेगा propagation error due to product और क्वोशेंट वाला, जो मर्जी लगा दो सेम है फार्मूला। तो देखिए सिंपल, इसका एरर मतलब फार्मूला क्या होगा, delta A by A is equal to, इसके आगे कोई मल्टीप्लिकेशन है या प्रोडक्ट है, कुछ भी नहीं है, तो सिंपल लिखांगे delta L by L plus, और साथ में क्या बी है, delta B by B. Easy, ये देखो ये रहा फार्मूला आपके सामने, ये देखो delta A by A, delta L by L plus minus, तो बढ़ भी सकता है कम भी हो सकता है, डेल्टा बी बाई बी। अब डेल्टा एल क्या है, डेल्टा एल दिया हुआ है, ये देखिए लेंथ एरर, लेंथ एरर में length point two, delta B क्या है पॉइंट वन दे रखा है देखो एरर में, और ये एल की वैल्यू और बी की वैल्यू मैंने बताई दी आपको, ये दे रखी है two point three and one point six. अगर पुट करेंगे इसको सॉल्व करेंगे, दैट इज़ our answer. अगर उसने कहा विद, अगर उन्होंने कब क्या मांगा, डेल्टा ए मांगा, सिर्फ एरर लिमिट इन ए मांगी है, ठीक है, तो डेल्टा ए क्या हो जाएगा, ए उधर जाएगा मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू के साथ अगर मैं ए को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री पॉइंट सिक्स एट, ये है ना एरिया, हमने यहाँ पर निकाल लिया था एरिया मल्टीप्लाई करके, ये देखें एरिया हम पहले निकाल चुके हैं। अब ये जो ए नीचे वाला इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा ना, तो इंटू ए करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा ये एरर आ जाएगा हमारे पास। तो इसमें एरिया में कितना एरर आया, ये ओरिजिनल वैल्यू है और इसमें जो एरर है पॉइंट फाइव फाइव सेंटीमीटर्स की। <clears throat> ऐसे सोल्व कर सकते हैं ऐसी प्रॉब्लम्स को। ओके, <clears throat> आगे हमारे पास अब ये एरर प्रोपगेशन खत्म हो गया हमारे पास। इसका न्यूमेरिकल जितने भी मिले आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करना है, कोई डाउट हो मुझे पूछ लेना, तो मैं उसको भी उसकी वीडियो बना दूंगा, आपको बता दूंगा भी कैसे आपने यहाँ पर लाइव क्लास में हम इंटरेक्शन कर लेंगे। ओके, तो अब पढ़ते हैं एक्यूरेसी एंड प्रिसीजन। कुछ नहीं है, एक्यूरेसी क्या है, किसी भी चीज़ को हम कितना हाउ टू क्लोज उसकी वैल्यू को, how close the measure value is the true value of the quantity. जैसे अब हमारे पास एक वन नंबर है, ठीक है, वन सपोज करो इट इज़ वन, क्लियर है। अब मैं कहूँगा ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन नाइन, ठीक है, ये कितना एक्यूरेट है, जितना ज़्यादा नंबर बढ़ते जाएंगे ज़ीरो पॉइंट जैसे नाइन एट है, इससे ज़्यादा एक्यूरेट कौन होगा, ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन एक्यूरेट होगा, इससे ज़्यादा और एक्यूरेट कौन होगा, zero point nine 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 accurate होगा। तो एक्यूरेसी क्या है कि ट्रू वैल्यू, ट्रू वैल्यू कौन सी थी, वन। कोई भी चीज़ कितनी ट्रू वैल्यू के नज़दीक है वो उसकी, उसकी, उसकी एक्यूरेसी कहलाती है, ठीक है। How close the measured value, जो मेजर्ड वैल्यू है वो कितनी क्लोज है किसके, ट्रू वैल्यू के। ऐसी प्रिसीजन क्या है, अभी कोई चीज़ कितना प्रिसाइज है। जैसे मैं कहूँगा अभी जो स्केल है मेरा वो इतना प्रिसाइज है कि एक एम एम का डिस्टेंस नाप सकता है, क्लिक ऑफ मेजर कर सकता है। बट अगर मैं कहूँ वर्नियर कैलिपर तो वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन सेंटीमीटर भी नि-, निकाल सकता है, क्लियर है। उसका लीस्ट काउंट और भी ज़्यादा, स्क्रू गेज का तो और भी लीस्ट काउंट ज़्यादा है। तो मैं कहूँगा जितने ज़्यादा लीस्ट काउंट बढ़ता जाएगा, जितना स्मॉलर द लीस्ट काउंट होगा, जितना लीस्ट काउंट कम होगा, उतनी उसकी प्रिसीजन ज़्यादा होगी। तो प्रिसीजन क्या है, precision is the least count of measuring instrument. अभी कोई चीज़ कितना मेजर कर सकती है सबसे कम से कम, उसे कहते हैं उसकी प्रिसाइज, प्रिसीजन। तो प्रिसाइज से बनाना भी कोई चीज़ कितनी प्रिसाइज है, तो ये आपको वर्ड याद रखने हैं दोनों डेफिनेशंस, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, आगे हमारा जो टॉपिक मेन शुरू होता है, जी हाँ, वो शुरू होता है सिग्निफिकेंट फिगर्स।
स्टूडेंट्स आगे हमारे पास, जी हाँ, सिग्निफिकेंट फिगर्स। सिग्निफिकेंट फिगर्स क्या होते हैं? जैसे हम अपने एरर्स पढ़ा तो आपको पता हर, हर एवरी मेजरमेंट में इन्वॉल्व एरर, एरर होते हैं। तो इसी कारण हमने कुछ ना कुछ प्रिसाइज वैल्यूज़ लेने की कोशिश की भी प्रिसाइज वैल्यू हम कैसे चूज़ कर सकते हैं किसी भी कैलकुलेशन में। तो जो digits that are non reliably plus the first uncertain digits are known as significant digits. वो डिजिट्स जो रिलायबली प्लस हो जाए, मतलब हम उसको ऐड कर सकें भी किसी भी तरीके से, कोई भी हम फार्मूला लगा के कि उसको हम रिलायबल अनसर्टन से सर्टन बना सकें। जैसे देखें एग्जाम्पल के तौर पे, जैसे कि जैसे चीज़ का डिस्टेंस है 374.5 मीटर। अब इसमें 374 तो हमें पता बिल्कुल सर्टेन नंबर है, वो रिलायबल है, ठीक है। बट जो 5.5 है वो अनसर्टेन है, क्या है वो? अनसर्टन। इसी तरह ही इस अनसर्टेनिटी को दूर करने के लिए हमने सिग्निफिकेंट फिगर्स की ज़रूरत पड़ी और कुछ कैलकुलेशंस की ज़रूरत पड़ी जिससे आपको फ़ायदा होगा। ओके, तो उसके लिए जैसे ये देखें एक वैल्यू और दे रखी है उन्होंने, जैसे, जैसे इसकी अगर मेजरमेंट की बात करें तो परसेंटेज एरर की देखें, अगर किसी का परसेंटेज एरर आया है 0.422%, अब ये देखो हम कैसे कह सकते हैं अभी कितना ये सर्टेन है, कितनी वैल्यू है, पॉइंट के बाद 422 कितनी 3 डिजिट्स हैं अनसर्टन। तो इसी कारण हमें सिग्निफिकेंट फिगर की जरूरत पड़ी। तो इसके लिए कुछ रूल्स हैं, वो रूल्स आपने कॉपीज़ में नोट कर लेने हैं। पहली बात, ऑल नो, पहला rule, all non zero digits are significant. वो डिजिट सिग्निफिकेंट हैं जो रिलायबल, जो नॉन जीरो हैं। जैसे एक्स की वैल्यू अगर 1 2 3 4 है तो इसकी सिग्निफिकेंट नंबर क्या है, 4 है। अगर एक्स की वैल्यू 1 8 9 है तो उसकी सिग्निफिकेंट नंबर क्या है, 3 है, जो नॉन जीरो है। All zero occurring between two non zeros are significant. मतलब अगर हमारे पास कोई नंबर है 1003, तो अगर जीरोज इसके बीच में आ रही हैं तो ये सारी सिग्निफिकेंट है, तो इसका सिग्निफिकेंट फिगर क्या होगा, 4। क्यों, 1 2 3 4। 2 0 0 0 9, इसकी सिग्निफिकेंट फिगर क्या होगी, 5। क्यों, क्योंकि जीरो बीच में आ रही है दो सर्टेन डिजिट्स के, तो 1 2 3 4 5, ठीक है। नेक्स्ट रूल की ओर बढ़ते हैं, third rule, very important. Third rule, ये देखो, ये देखा है ना 1007 का दे रखा है जैसे, ठीक है, इसकी 4 फिगर है। ऐसे जैसे ये देखो पॉइंट के बाद देखें 1.0809, इसकी 5 सिग्निफिकेंट फिगर है। क्यों, क्योंकि जो जीरो है वो डिजिट्स के बीच में आ रही है। ऐसे ही अगर हम बात करें rule 3, if the number is less than 1, the zeros on the right of the decimal point and to the left of the non zero digits are not significant. अगर पॉइंट जो है एक से लेस हो, जैसे नंबर ये एक से कम नंबर है, तो ये जो सारी नंबर्स हैं ये नॉट सिग्निफिकेंट है। तो हमारे पास सिग्निफिकेंट फिगर क्या होगा इसका, 0.005705 का 4। क्यों, क्योंकि इसकी सिर्फ डिजिट कितनी है, 5704। बीच वाली ज़ीरो तो ये मानी जाएगी ना, ये ज़ीरो नहीं मानी जाएंगी। क्यों, क्योंकि एक तो पहले तो ये नंबर एक से कम है, दूसरा इससे पहले आ रही है ज़ीरो। अगर यहाँ पर होता 0.012 तो इसकी सिग्निफिकेंट फिगर क्या होती है, इसकी होती 2। क्यों, क्योंकि ये ज़ीरो पहले आ रही है, क्योंकि ये नंबर एक से कम है, ये ध्यान रखना है। अगला रूल क्या है, In the number without a decimal point the terminal और trailing zero are not significant. अब जैसे नंबर है मेरे पास थ्री टू वन ज़ीरो, तो इसके जो लास्ट ज़ीरो है, जैसे ज़ीरो लगी हुई है ट्रेलिंग लास्ट वाली, तो वो सिग्निफिकेंट फिगर नहीं मानी जाएगी। तो इसका सिग्निफिकेंट फिगर क्या होगा, थ्री होगा। क्यों थ्री होगा? क्योंकि चाहे वो पॉइंट के बाद हो, ठीक है, अगर पॉइंट के बाद है फिर वो मैं बताता हूँ आगे। सिंपल, जैसे फाइव टू वन ज़ीरो है तो इसकी सिग्निफिकेंट फिगर क्या है, तीन। क्यों? लास्ट वाली ज़ीरो नहीं मानी जाएगी। अगर ये ऐसे होता फाइव टू ज़ीरो वन तो ये मानी जाती है और इसके सिग्निफिकेंट फिगर होते फोर। क्लियर है, ये आपको ध्यान रखना है। फिफ्थ रूल की बात कर लेते हैं। अगर पॉइंट के बाद ज़ीरो लग जाए, जैसे देखें थ्री पॉइंट फाइव ज़ीरो ज़ीरो, ये डेसिमल के बाद ज़ीरो लगे फिफ्थ रूल में, तो वो सिग्निफिकेंट फिगर माना जाएगा। जैसे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो, ये तो फिग, ये तो ज़ीरो नहीं मानी जाएंगी दोनों, क्योंकि ये पॉइंट एक तो नंबर से कम है, पर ये उसकी जो पीछे नंबर ट्रेलिंग जो ज़ीरोज़ हैं वो मानी जाएंगे, तो इसका सिग्निफिकेंट फिगर क्या हो जाएगा, फाइव। ये आपको ध्यान रखना है रूल, एक भी रूल खराब हुआ तो सारा मतलब कि आपको न्यूमेरिकल गलत हो सकता है, ठीक है। Change of unit does not change the number of, अगर हम यूनिट को चेंज करेंगे उससे सिग्निफिकेंट नंबर चेंज नहीं होगा, आप चाहे ट्राई करके देख सकते हैं। जैसे लेंथ है five point six zero eight है, इसके सिग्निफिकेंट फिगर नंबर क्या होंगे ये आप बता सकते हैं, इसके चार है सिग्निफिकेंट नंबर। चलो ओके, अब हम इसको मीटर में कन्वर्ट करते हैं, मीटर एम एम में कन्वर्ट करते हैं, फिफ्टी सिक्स पॉइंट जीरो एट तब भी फोर है, यहाँ पर कन्वर्ट करेंगे यहाँ भी फोर है, यहाँ भी फोर अगर किलोमीटर में चेंज करेंगे, माइक्रोमीटर में चेंज करेंगे, इसके पीछे जीरो आ गया, यहाँ भी फोर है, तो कभी भी चेंज नहीं होगा चाहे आप उसके यूनिट चेंज कर लें। The digit zero conventionally put on the left of a decimal और point less than one is never significant. ये मैं बता चुका हूँ। ये जो अगर इसकी सिग्निफिकेंस की बात करें तो ये जो ये वाला ज़ीरो है ये सिग्निफिकेंट नहीं है, ठीक है, बट ये सिग्निफिकेंट है, ठीक है, इसके बाद वाला। ओके, अगर हम the multiplying और dividing factor which are neither rounding number और nor repeat representing measured values are exact, they have infinite number of significant figure. अगर किसी की वैल्यू एग्जैक्ट नहीं डिवाइड हो रही है, ठीक है, तो उसकी infinite number of significant figure माने जाते हैं। तो आपको बस ये सेवन रूल मोस्टली इंपॉर्टेंट है, एट रूल कभी-कभी काम आता है, आता नहीं है वैसे, तो आपको सेवन रूल ये प्रैक्टिस में रखने हैं और इसकी ट्राई करने हैं जितने भी। क्लियर है। अब हमारा लास्ट टॉपिक बचा, that is rounding off, किसी चीज़ को राउंड ऑफ करना। The result of computation with appropriate number के साथ, ठीक है, which contain more than one uncertain digit, तो चाहे उसमें एक आधा अनसर्टेन डिजिट भी ऐड कर दे उसे कहेंगे हम राउंडिंग ऑफ। क्लियर है। तो इसके भी रूल है। रूल वन क्या है, if the digit are drop to be less than five the preceding digit is left unchanged. For example जैसे हमारे पास थ्री पॉइंट नाइन फोर है, यहाँ पर देखें again x equal to three point nine four is rounding off to three point nine. क्यों? क्योंकि थ्री पॉइंट नाइन हमारे पास नंबर है फोर, अब इसको हमें राउंड ऑफ करना है। राउंड ऑफ का कैसे करेंगे? अगर इस नंबर के लास्ट वाला नंबर, प्रीसीडिंग नंबर, ये जो नंबर है, सॉरी, इसके, अ, ये लिखा है drop to be less than five, हाँ अगर हम ये वाला नंबर फाइव से लेस देन हो तो हम इस नंबर को चेंज करेंगे और इसे अनचेंज रहने देंगे। मतलब दोबारा समझे, अगर हमारे पास थ्री पॉइंट नाइन फोर है, ठीक है, तो ये जो नंबर है लास्ट वाला ये फाइव से कम है, अगर ये फाइव से कम होगा तो इस वाले डिजिट को अनचेंज रहने देंगे और हमारा जो राउंड ऑफ आ जाएगा थ्री पॉइंट नाइन। क्लियर पहला रूल। अगले रूल की बात करते हैं। हाँ, if the digit to be dropped is more than five, अगर जो अगला डिजिट है मोर देन फाइव हो जाए सिक्स पॉइंट एट सेवन, अब सेवन क्या है, सेवन क्या है, सेवन क्या है, फाइव से ज़्यादा है, तो इसमें जो एट है इसमें प्लस वन कर देंगे तो हो जाएगा सिक्स पॉइंट नाइन। दोबारा देखें, सिक्स पॉइंट एट सेवन था ना, तो ये सेवन फाइव से ज़्यादा है, तो क्या करना है, बस प्लस वन कर देना इसके प्रीसीडिंग डिजिट के साथ, तो हो जाएगा six point, sorry, six point nine हो जाएगा, बिल्कुल ठीक है, सिक्स पॉइंट नाइन। और जैसे ट्वेल्व पॉइंट सेवन एट था, एट फाइव से ज़्यादा है तो आगे ऐड हो जाएगा ट्वेल्व पॉइंट एट हो जाएगा। दोबारा आप देख सकते हैं अगर क्वेश्चन में video, if the digit is to be, अगर वो फाइव हो डिजिट और अदर देन ज़ीरो के, ज़ीरो के अलावा उसके साथ कोई और नंबर हो, विदाउट ज़ीरो, ज़ीरो ना हो उसके साथ, तो उसे राउंड ऑफ कैसे करेंगे, इस फाइव के आगे वाले को प्लस वन ऐड कर देंगे। जैसे देखिए sixteen point three five one था, फाइव के आगे क्या वन है, ठीक है, तो फाइव के अगर वन है तो जो इसका प्रीसीडिंग डिजिट है थ्री, उसके प्लस प्लस वन कर देंगे, सिक्सटीन पॉइंट फोर आ गया। ऐसे ही six point seven five eight है, एट क्या है नंबर, कोई ना कोई नंबर है, तो फाइव के प्रीसीडिंग डिजिट कौन सा सेवन, तो सिक्स पॉइंट एट कर देंगे इसे। क्लियर है, ये रूल हो गया क्लियर। फोर्थ रूल, अगर कहता है the digit is dropped by five और फाइव फॉलोड बाय जीरो, फाइव भी हो डिजिट में पॉइंट के बाद तो आगे फाइव जो जीरो से प्रोसीड फॉलो कर रहा हो, जैसे two point five zero, clear, the digit is preceding digit is left unchange. तो जो प्रीसीडिंग डिजिट है, प्रीसीडिंग डिजिट समझ रहे हो ना, जैसे थ्री पॉइंट टू फाइव जीरो है, फाइव की बात कर रहा हूँ तो इसका प्रीसीडिंग डिजिट ये है, ये प्रीसीडिंग डिजिट है, तो प्रीसीडिंग डिजिट क्या हो जाएगा, अनचेंज हो जाएगा। क्यों, अगर यहाँ पर जीरो लगा है तो। अगर यहाँ पर एट होता सपोज कर लो, तो यहाँ पर क्या होता है थ्री पॉइंट थ्री हो जाता है इसका राउंड ऑफ। क्यों, क्योंकि ये इसमें प्लस वन ऐड हो जाता है, ये फाइव का प्रीसीडिंग डिजिट है ना, समझ आ गई, तो ये बात कर रहा हूँ मैं। If the digit to be precede five followed by five followed by zero, the preceding digit is raised by one if it is odd. हाँ, पिछले वाले में अगर प्रीसीडिंग बाय ज़ीरो ठीक है, अगर वो इवन हो, जैसे यहाँ पर टू था तो वो प्लस वन ऐड हो जाएगा।
मैंने अभी बताया, सॉरी क्या हो जाएगा, लेफ्ट अनचेंज रहेगा। अगर वो ओड हो, जैसे सेवन हो, जैसे थ्री पॉइंट फाइव जीरो है, फाइव के आगे कौन सा प्रेसिडेंट डिजिट है, सेवन, सेवन इज ओड, तो वो क्या हो जाएगा, तो वो प्लस वन हो जाएगा, मतलब कि थ्री पॉइंट एट हो जाएगा। अगर वो इवन होता तो क्या रहता वो, तो वो थ्री पॉइंट यहाँ पर टू ही रहे ना, अब थ्री पॉइंट थ्री नहीं बना, सॉरी यहाँ पर मैंने पहले थ्री पॉइंट थ्री बताया था आपको, three point three plus one add नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर देखो लिखा है ना इस रूल में फोर्थ में अनचेंज्ड। दोबारा देखो fourth rule, three point two five zero five के अगला प्रोसीडिंग डिजिट क्या है, टू है, अगर आगे ज़ीरो हो ट्रेलिंग ज़ीरो तो ये अनचेंज रहेगा। अगर वो ओड हो नंबर वन पॉइंट सेवन तो वो क्या हो जाएगा, तो वो थ्री पॉइंट एट एक उसके ऐड हो जाएगा। क्लियर है? तो स्टूडेंट्स हमारा जो फर्स्ट चैप्टर था इससे कंप्लीट हो चुका है, तो यानी कि यूनिट वन मेजरमेंट एरर वाला भी कंप्लीट हो चुका है हमारा, ठीक है। तो आपने इसकी प्रैक्टिस करनी है और कोई डाउट है मुझे पूछ लेना है। Thank you.